कई उनको salivary glands में फत्तर हो जाते हैं salivary gland stones is also not uncommon जैसे gallbladder में फत्तर हो सकते हैं urinary bladder में या ureter में stones बन सकते हैं वैसी ही salivary gland के ducts में या glands within stones बन सकते हैं और ये अकसर क्या होता है patient कुछ खटा खाता है या खाते समय दर्थ हो सकता है या swelling हो सकता है इन रीजन में जिसे upper neck में swelling हो सकता है या दर्थ हो सकता है और इसको salivary colic कहते हैं इसको ठीक कर सकते हैं ultrasound करके stones बेख सकते हैं कभी-कभी CTR ने मारे के जरुवत पड़ता है gland enlarged है या सिर्फ duct में calculus है so इसकी basis पे हम इलाज कर सकते हैं stones निकालने के बाद these are called silo lips उसको निकालने के बाद बिल्कुल ठीक हो सकता है झालने के बाद प्याद प्याद कर सकते हैं